हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Conjuring 3 का हिंदी एक्सप्लेनेशन। इस मूवी को डायरेक्ट किया है माइकल जॉविस ने। मूवी की शुरुआत जुलाई 18, 1981 से होती है, जहां पर हम एड एंड लॉरेन को गैटजल फैमिली के घर में देखते हैं। वहां पर प्रेयर्स हो रही होती हैं क्योंकि ग्लैडजल का छोटा बेटा डेविड अजीब तरह की हरकतें कर रहा था जो कि डिमोनिक पोजेशन को शो करता है। वॉरेंस वहां पर उसके एक्सोर्सिज्म को डॉक्यूमेंट करने आए थे क्योंकि कुछ ही देर में फादर गॉडमैन डेविड का एक्सोर्सिज्म करने आने वाले थे। वॉरेंस के साथ उनका साथी ड्रू भी होता है जो कि कैमरेज को इंस्टॉल कर रहा था। अब डेविड को आर्नी अपने कमरे में लेके जाता है जो कि डेविड की बड़ी बहन डेबी का बॉयफ्रेंड था। आर्नी डेविड को शांत करता है और नीचे आ जाता है। तभी घर के बाहर हमको फादर गॉडमैन दिखाई देते हैं और वह समझ जाते हैं कि इस घर में बहुत कुछ डेमोनिक होने वाला है। आधी रात को डेविड को किसी अदृश्य शक्ति की प्रेजेंस फील होती है और वह डरकर बाथरूम में छुप जाता है। शावर अपने आप चलने लगता है जिसमें से खून आ रहा होता है और डेविड जोर जोर से चिल्लाने लगता है। वो कम्प्लीटली पजेस हो चुका था। सब लोग उसकी चीख सुनकर ऊपर आते हैं तो डेविड अपने पिता के जांघ पर चाकू से हमला कर देता है। एड डेविड को पकड़कर नीचे लाने की कोशिश करने लगता है मगर डीमन उसको रोकने की कोशिश करता है। वो पूरे घर की दीवारों पर स्क्रैचेस के निशान बनाने लगता है। फादर गॉडमैन से एड बोलता है, चर्च के बजाय यहीं पर एग्जॉर्सिज्म करना पड़ेगा। आपको याद होगा Conjuring 1 में कैरोल को विच घर से बाहर जाने ही नहीं दे रही थी। अब डेविड अपनी शक्तियों से पूरे घर का सामान तहस नहस करने लगता है और इसी सब में फादर गॉडमैन घायल हो जाते हैं। ड्रू का कैमरा गिर जाता है। डेविड अजीब तरह से अपने आप को मोड़ लेता है और अपने सर को घुमा देता है जिससे डेबी डर जाती है। यहाँ पर लॉरेन डेविड का हाथ पकड़कर उसको शांत करने की कोशिश करती है और उसको अचानक से एक लेडी का विजन आता है जो कि ब्लैक मैजिक कर रही होती है। लॉरेन एक काइंड ऑफ पॉज मोड में चली जाती है। यह डेमन अब एड पर हमला कर देता है और उसके दिल की धड़कन को रोकने की कोशिश करने लगता है, लेकिन आर्नी उसको रोकता है और कहता है कि डेविड को छोड़ दो और मुझे पोजेस कर लो। होता भी यही है। एड ये देख लेता है लेकिन एड को हार्ट अटैक आ जाता है और वो बेहोश हो जाता है। एड किसी को भी बता नहीं पाता कि उसने क्या देखा। माहौल एकदम शांत हो जाता है और डेविड एकदम से ठीक हो जाता है। लॉरेन उस पॉज मोड से बाहर आ जाती है और वो तुरंत 911 पर कॉल करती है। सबको लगता है कि एग्जॉर्सिज्म पूरा हो गया और डेविड अब ठीक हो गया। नेक्स्ट सीन हमको हॉस्पिटल का दिखाया जाता है। एड को सीवियर हार्ट अटैक आया होता है और उसको रेस्ट की बहुत जरूरत थी। लॉरेन एकदम शॉक्ड हो जाती है पर अपने आप को संभालते हुए एड की देखभाल में लग जाती है। अब आर्नी और डेबी को दिखाया जाता है जो अपने लैंडलॉर्ड ब्रूनो के यहाँ रहते थे। ब्रूनो उनसे रेंट नहीं लिया करता था डेबी ब्रूनो के डॉग्स की बहुत अच्छे से देखभाल करती थी। ब्रूनो बहुत अच्छा इंसान था। वो उनको आवाज लगाता है तो वो दोनों नीचे आते हैं। धीरे धीरे आर्नी पोजेस्ड होने लगा था। उसको हर जगह वो लेडी दिखाई देती थी जो लॉरेन को उस समय विजन में दिखी थी। आर्नी जब पेड़ पर चढ़कर पेड़ काटने का काम करता है तो उसके बैक साइड वाली विंडो पे उसे वो औरत दिखती है जिससे वो डर जाता है और वुड कटर मशीन उसके हाथ से नीचे गिर जाती है। उसका एक साथी मरते मरते बचता है। आर्नी बहुत ज्यादा घबरा जाता है और घर वापस आ जाता है। तभी ब्रूनो उसको बियर पीकर चिल मारने को बोलता है और उसी सेम टाइम पर एड को भी होश आ जाता है हॉस्पिटल में। वो लॉरेन को तुरंत बताता है कि डीमन अभी गया नहीं है, उसने आर्नी को पोजेस कर लिया है और आज बहुत बुरा होने वाला है। ग्लेडजल को तुरंत कॉल करो। लॉरेन कॉल करती है मगर ब्रूनो ने इतना तेज म्यूजिक बजाया होता है कि फोन की रिंग उनको सुनाई नहीं देती। लॉरेन पुलिस स्टेशन कॉल करके ऑफिसर थॉमस को बोलती है कि वो ग्लेडजल्स के घर तुरंत जाएं। ब्रूनो शराब के नशे में डेबी के साथ डांस करने लगता है। आर्नी को पोजेशन में ये नजर आता है कि डेबी ब्रूनो के साथ हुकअप कर रहा है। सडनली पूरा माहौल बिगड़ जाता है और आर्नी को ब्रूनो की जगह एक डीमन नजर आता है जो कि उसके तरफ उसको मारने आ रहा होता है। आर्नी तुरंत अपने पास रखे चाकू से ब्रूनो को 22 बार हमला करके उसे जान से मार डालता है और घर से बाहर निकल जाता है। उसको एक ऑफिसर मिलता है जो उसे रोकने की कोशिश करता है। आर्नी पोजेस था मगर ऑफिसर की आवाज से वो होश में आ जाता है। वो ऑफिसर को बोलता है कि सर मुझसे कुछ बहुत ही गलत हो गया है। अब ये खबर न्यूज में आग की तरह फैल जाती है कि इस टाउन में 193 इयर्स की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा भयानक मर्डर केस हुआ है। पुलिस आर्नी को अरेस्ट करती है और वॉरेंस उससे मिलने आते हैं। वो उसके सामने होली क्रॉस और होली वाटर भी रखते हैं और बाइबल के कुछ वर्सेस को रीड करने को बोलते हैं। आर्नी बड़े आराम से सब पढ़ लेता है। इस वक्त उसके अंदर का डीमन जा चुका था, लेकिन डेबी ये बात बताती है कि आर्नी बहुत अजीब तरह से बिहेव कर रहा था और वो कम्प्लीटली पोजेस था। इसका मतलब ये है कि ये मर्डर आर्नी ने नहीं, उस डीमन ने किया है। वॉरेन डेबी और आर्नी को आश्वासन देते हैं कि जो भी उनसे बन पड़ेगा वो सब करेंगे उसे बचाने के लिए। वॉरेन अब एक लॉयर के पास जाते हैं जो पहले डिमोनिक पोजेशन वाली बात को नहीं मानती है। वो कहती है कि इस भयानक कत्ल की सजा या तो मौत होगी या तो उम्र कैद। वॉरेन उसको विश्वास दिलाने में कामयाब हो जाते हैं कि आखिर डेमन होते हैं। वो कोर्ट में बोलती है कि आर्नी ने मर्डर नहीं किया है, डेमन ने किया है। कोर्ट में लंबी बहस के बाद कुछ दिन का समय लॉयर हासिल कर लेती है, लेकिन वो तब भी अश्योर नहीं होती कि आर्नी रिहा हो पाएगा या नहीं। वॉरेन बहुत ज्यादा परेशान और कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। तो वो जब केस को फर्स्ट टाइम इन्वेस्टिगेट करने गए थे ग्लेडजल फैमिली के घर, उसकी रिकॉर्डिंग सुनने लगते हैं। कहानी पांच महीने पीछे चली जाती है। ग्लेडजल फैमिली और आर्नी इस घर में पहली बार आते हैं, यानी ब्रूनो के घर पे।
डेबी और आर्नी किस करने में बिजी हो जाते हैं और बेचारा डेविड एक रूम में पड़े वाटर बेड पर खेलने लगता है, जहां पर उसको एक डीमन पकड़ लेता है और तभी से ये सब स्टार्ट हुआ था। इस वक्त डेविड की कही बात को सब लोग नजरअंदाज कर देते हैं। अब वॉरेंस उस घर में आते हैं और उसी रूम में जाते हैं जहां डेविड के साथ वो हादसा हुआ था। उनको बेड की जगह पर अजीब सा निशान दिखता है। डेबी उनको बेसमेंट में जाने का रास्ता बताती है। वहां पर लॉरेन जाती है अंदर क्योंकि एड की तबीयत खराब होती है। लॉरेन को एक विचेस टोटम मिलता है जो कि ब्लैक मैजिक या कर्ज देने का जरिया होता है। इसको देखकर वो लोग सोच में पड़ जाते हैं कि कोई ऐसा क्यों करेगा। यहाँ पर हुआ ये था कि ये कर्ज डेविड से आर्नी पर ट्रांसफर हो गया था। फादर गॉडमैन उनको फादर कैस्टलर के बारे में बताते हैं, जिन्होंने 12 साल पहले रैम कल्ट का एक्सपोज करने में उनकी मदद करी थी। वॉरेन अब फादर कैस्टलर के पास पहुंच जाते हैं जो अकेले रहते थे। वो वॉरेंस को अपने बेसमेंट में ले जाते हैं जहां पे उन्होंने रैम कल्ट से जुड़ा हुआ सामान इकट्ठा किया था। वो उनको एक कहानी भी बताते हैं कि एक लेडी ने सुसाइड कर लिया था रेलवे ट्रैक पर। उसका बच्चा समय से पहले पैदा हो गया था जिसका दिल शरीर के बाहर था। पावर के लिए ये लोग सैटन की पूजा करते हैं और ये काम कर भी जाता है। इस केस को सॉल्व करने में सब कुछ बर्बाद न हो जाए, तुम लोग ये ध्यान देना, ये कह के वो वॉरेंस को चेतावनी भी देते हैं। फादर कैस्टलर उनको सारे डॉक्यूमेंट्स हैंडओवर कर देते हैं जिससे कि वॉरेंस को कुछ हेल्प मिल सके। अब हमको वो लेडी फिर से दिखती है जो आर्नी की फोटो पर ब्लैक मैजिक कर रही होती है। उधर एक डेमन आर्नी को जेल में डराने लगता है जिससे वार्ड के सभी लोग उसको संभालने लग जाते हैं। वॉरेन अपने घर पर केस की स्टडी करने लगते हैं। तभी फैरन फैमिली की तरफ से फ्लावर आता है एड के लिए। उसी वक्त ड्रू का कॉल आता है। वो उनको बताता है कि एक डिटेक्टिव ने दावा किया है कि वो टोटम ग्लैडजर के घर पे जो मिला था उसने वैसा ही सेम टोटम अपने पास भी देखा है। वॉरेन तुरंत उस डिटेक्टिव के पास पहुंचते हैं। डिटेक्टिव बताता है कि केटी और जेसिका नाम की दो लड़कियां चार महीने पहले लापता हो गई थी। केटी की डेड बॉडी तो जंगल में मिल गई थी मगर जेसिका गायब है। केटी को भी बाईस बार चाकुओं से घोप के मारा गया था जैसे कि ब्रूनो को मारा गया था, और जो टोटम उनको ग्लेडजर के घर पे मिला था वो पुलिस को उसी जंगल में उन बच्चियों के पास मिला। वॉरेन केस की फाइल्स मांगते हैं लेकिन डिटेक्टिव उनको मना कर देता है। वॉरेन डिटेक्टिव से एक सौदा करते हैं कि अगर हमने जेसिका की बॉडी ढूंढ दी तो तुम इसके बदले हमको वो सारी फाइल्स दे दोगे। डिटेक्टिव कहता है कि जो काम हम नहीं कर सके वो तुम लोग नहीं कर सकते हो। लॉरेन कहती है कि मैं वो देख सकती हूँ जो कोई नॉर्मल इंसान नहीं देख पाता। डिटेक्टिव लॉरेन का एक टेस्ट लेता है। वो तीन नाइफ्स लाता है और लॉरेन सही नाइफ को इशारा करके बता देती है कि केटी का मर्डर किस नाइफ से हुआ था। डिटेक्टिव ये बात देख के हक्का बक्का रह जाता है। डिटेक्टिव उनको मर्डर वाली जगह पर ले जाने लगता है। कुछ दूर जाने पर लॉरेन कहती है कि वो जगह तो पीछे रह गई, जिससे डिटेक्टिव फिर से शॉक्ड हो जाता है और लॉरेन से बहुत इम्प्रेस हो जाता है। दूसरी तरफ डेविड और डेबी आर्नी से मिलने आते हैं, जहां पर डेविड को आर्नी की हालत देखकर समझ में आता है कि आर्नी के आसपास ही वो डीमन है, क्योंकि जब वो पोजेस था तो उसकी हालत आर्नी जैसी ही थी। सीन लॉरेन पर शिफ्ट होता है। लॉरेन को विजन आता है कि केटी और जेसिका उस रात को वहाँ घूम रहे थे। जेसिका केटी को एक बैंड पहनाती है और सडनली वो पजेस हो जाती है और केटी को 22 बार चाकुओं से घोप कर मार डालती है और अचानक से वो भागने लगती है। लॉरेन जेसिका के पीछा करते हुए भागती है, एड भी उसके पीछे भागने लगता है। लॉरेन अब पहाड़ी के पास आकर रुक जाती है, जहाँ पर एक डेमोनिक हाथ उसको नीचे खींचने लगता है, मगर एड उसको बचा लेता है। लॉरेन बताती है कि जेसिका नीचे पानी में है। सर्च टीम को बॉडी मिल जाती है और डिटेक्टिव अपने वादे के अनुसार फाइल्स वॉरेंस को दे देता है। वॉरेंस होटल रूम में वापस आते हैं, जहां पर डेबी का कॉल आता है और वो एड को बताती है कि डेमन गया नहीं है, वो आर्नी को बार बार आत्महत्या करने पर उकसा रहा है। वॉरेन तुरंत फादर न्यूमन को भेजने की बात बोलते हैं आर्नी को और कहते हैं कि उस पर नजर रखना। तभी फोन कट हो जाता है। अब आर्नी पोजेस होने लगता है। फादर आर्नी को होली वाटर की बोतल देकर चले जाते हैं। लॉरेन डिस्कशन के दौरान एक बात बोलती है कि ये एक कर्स है और इसको तोड़ा जा सकता है क्योंकि ये डिमन बुलाया गया है। लॉरेन एड को उस विजन वाली लेडी के बारे में बताती है और वो जेसिका की बॉडी को टच करके कनेक्शन बनाना चाहती है। आर्नी होली वाटर से घेरा बनाकर उसके अंदर डर के मारे बैठ जाता है। वॉरेंस तुरंत मॉर्चुरी रूम में जेसिका की बॉडी के पास जाते हैं। लॉरेन जेसिका का हाथ टच करती है और सीधा उस लेडी के पास पहुंच जाती है, जहां पर वो लेडी आर्नी को पोजेस करवाकर उस होली वाटर बॉटल के टुकड़े से उसकी नस कटने को बोलती है। लॉरेन चिल्लाती है और उस लेडी का कंसंट्रेशन टूट जाता है। आर्नी की जान बच जाती है। ये लेडी लॉरेन को देखकर शॉक्ड हो जाती है कि लॉरेन यहाँ कैसे आई। लॉरेन गॉड का नाम लेती है तो वो लेडी उसको बोलती है कि your God has damned you, क्योंकि ये कनेक्शन दोनों साइड से जुड़ गया था। अब वो लेडी अपनी शक्ति से मॉर्चुरी रूम में एक लाश को डेमन बनाकर लॉरेन की बॉडी पर अटैक करवाने लगती है। तभी एड लॉरेन का हाथ जेसिका के हाथ से हटा देता है और वो कनेक्शन टूट जाता है, जिससे कि वो डेड बॉडी वहां पर गिर जाती है और लॉरेन को वापस होश आ जाता है। वो ड्रू के द्वारा लाई स्ट्रेगनिया नाम की बुक पढ़ना शुरू करते हैं। वो लैटिन और अरेबिक में लिखी होती है। एड इतना ही पढ़ पाता है कि कुछ ह्यूमन सेक्रीफाइसेस होंगे, एक मर्डर होगा और एक सुसाइड होगा। इस कर्ज को रोकने का एक ही जरिया है कि जहां से ये कर्ज शुरू हुआ है उस जगह को खत्म कर दिया जाए, यानी कि उस टेबल को तोड़ दिया जाए जिस टेबल के जरिए लेडी उस कर्ज को कर रही है। लोरेन बताती है कि उस लेडी की सोल इस रिचुअल पर दांव पर लगी है और वो नहीं रुकेगी। इसी डिस्कशन के दौरान एड बेहोश हो जाता है और उसको होश आता है कि वो घर में एकदम अकेला है। एकदम से उसको वो लेडी दिखती है।
जो एड को बोलती है कि तुम लोगों ने मेरे बारे में बहुत कुछ पता कर लिया है, बट अब तुम लोगों को यहीं रुकना होगा, रुक जाओ। अचानक से मोर्चुरी रूम वाली लाश एड पर हमला करती है, लेकिन एड उस पर क्रॉस दिखाकर प्रेयर करने लगता है। होश आने पर एड देखता है कि वो लॉरेन को जान से मारने ही वाला था, जिससे वो हक्का बक्का रह जाता है। वो कहता है कि वो औरत घर में ही थी और इधर उधर तलाशी लेने लगता है। वो देखता है कि पैरन फैमिली के भेजे हुए फ्लावर वास में वो टोटम है और वो फूल बुरी तरह से सड़ चुके हैं। ड्रू और एड फाइल्स मैप के जरिए उस कर्स वाली लोकेशन को ढूंढने में लग जाते हैं। अब लॉरेन उस बुक को लेकर फादर कैस्ट्रॉल से मिलने जाती है, क्योंकि लैटिन वाले पैराग्राफ को वो समझ नहीं पा रहे थे। डेबी आर्नी के पास जाती है और आज वो आखिरी रात थी जिसमें रिचुअल पूरा होने वाला था। आर्नी को बेड से बांध दिया जाता है। फादर न्यूमन और डेबी प्रेयर करने लगते हैं जिससे कि आर्नी फिर से पोजेस होकर सुसाइड न कर सके। लॉरेन फादर के पास पहुंचती है। फादर उसको वेलकम करते हैं और दरवाजा अंदर से लॉक कर देते हैं। ड्रू और एड उस लेडी के कर्स की जगह ढूंढ लेते हैं जो कि कहीं और नहीं फादर कैस्ट्रॉल का घर थी। फादर लॉरेन को बताते हैं कि इस रिचुअल को कंप्लीट करने के लिए तीन सेक्रीफाइस करने की जरूरत है। तीन सेक्रीफाइस मतलब पहला चाइल्ड, दूसरा लवर और तीसरा मैन ऑफ गॉड, जिसका मतलब ये हुआ कि चाइल्ड थी केटी, लवर हुआ आर्नी और मैन ऑफ गॉड हुआ एड। इसलिए तुम लोगों के पास टोटम पाया गया और ये सब पहले से प्लान था। वो तुम लोगों को जानती है और फादर लॉरेन को बेसमेंट में जाने को बोलते हैं। अब आता है मूवी में एक सबसे खतरनाक टर्निंग पॉइंट। इस लेडी का नाम इसला था और ये इस फादर की बेटी होती है जिसको रैम कल्ट में बहुत ज्यादा दिलचस्पी थी और वो इस बेसमेंट में बचपन से घुमा करती थी और यहीं पर उसका ऑल्टर है। एड लॉरेन को बचाने के लिए निकलता है और ड्रू को पुलिस को कॉल करके वहां भेजने को बोलता है। लॉरेन जैसे ही टनल में जाती है, इसला पीछे से आगे अपने फादर को मार डालती है। फादर को अपने कर्मों की सजा मिल गई। लॉरेन अब समझ जाती है कि फादर मर चुके हैं। अब वो तुरंत उस टेबल के पास जाती है और उसको तोड़ने की कोशिश करने लगती है, मगर वो टेबल बहुत भारी होती है। तभी वहाँ पर इसला आ जाती है और लॉरेन को लॉरेन की ही जैसी दिखने वाली एक डिमोन को मारने को बोलती है। एड वहाँ पे आ जाता है हैमर लेके। यहाँ पर इसला और लॉरेन में लड़ाई होने लगती है। लॉरेन एक पत्थर से इसला पर अटैक करके भागती है, जिस दौरान इसला टेबल के पास जाकर रिचुअल परफॉर्म करती है और एड पर कुछ फूंक देती है। एड पजेस हो जाता है और उधर आर्नी भी पोजेस हो जाता है और खुद को मारने लगता है। एड पोजेस होकर हथौड़ा लेके लॉरेन के पीछे भागता है। लॉरेन अपनी जान बचाती है और साथ में उसको प्यार की ताकत से नॉर्मल करने की कोशिश करती है। वो उसको वो प्यार भरे पल याद कराती है जो उसने और एड ने साथ में बिताए थे।
एड होश में आ जाता है और होश में आते ही हथौड़े की मदद से उस टेबल को तोड़ देता है जो कि उस कर्ज का ऑल्टर थी। आर्नी और एड उस कर्ज से बच जाते हैं। अब इसला के रूप में डीमन आता है और यहाँ पर डीमन को सोल चाहिए थी। रिचुअल कंप्लीट न होने के कारण डीमन इसला की सोल को ले जाता है। इसला ने पावर के लिए सेक्रीफाइस किया था। वॉरेंस अब उस टनल से बाहर आते हैं, मगर एड अचानक से चोक करने लगता है। लॉरेन अपने जैकेट से वो लॉकेट निकालती है और उसमें वो दवा होती है जो तुरंत वो एड को खिलाती है, जिससे कि एड अब अच्छा फील करने लगता है। इतने में पुलिस भी वहां आ जाती है और सब कुछ ठीक हो जाता है। एड अब इस केस से जुड़ी हुई चीजों को म्यूजियम में रख देता है। आर्नी को पांच साल की सजा हो जाती है। मूवी के एंड में हमको एड एंड लॉरेन को दिखाया जाता है, जहां पे एड उसके लिए एक surprise building a cute wooden shell बनाता है और मूवी यहीं पे कट हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये थी the conjuring 3 Movie की हिंदी एक्सप्लेनेशन। आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और एक लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। तब तक के लिए good bye and take care.